तो हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप? दोस्तों आज मैं आपको बताने वाला हूं, अगर आपके पास samsung का कोई सा भी मोबाइल हो जिसके अंदर फिंगरप्रिंट भी ऑप्शन हो, तो दोस्तों उसके अंदर आपको एक फीचर मिला जाता है जिसका नाम रहता है Samsung Pass, जो कि आपको सेटिंग में जाके बायोमेट्रिक सिक्योरिटी के अंदर आपको ये ऑप्शन मिलता है, या बोल सकते हैं एक फीचर मिलता है Samsung Pass करके, जो कि अपडेट होने के बाद आपको होम स्क्रीन पे ऐप के रूप में भी आपको बाहर दिखता है Samsung Pass करके। तो ये ऑप्शन होता क्या है, ये फीचर होता क्या है, इसका क्या फ़ायदे हैं और कैसे Use करते हैं, जो कि आपने देख ही लिया होगा, मैंने थंबनेल पे लगा के रखा है। बहुत काम का फीचर रहता है और बहुत काम आने वाला रहता है। तो आगे चलते हैं दोस्तों, मैं उसके बारे में बताने वाला हूँ एक एक डिटेल, कैसे आप उसको Use कर पाएंगे और क्या आपको फ़ायदे मिलने वाले हैं। तो चलते हैं दोस्तों आगे। मेरा नाम Sunny है और आपका स्वागत है मेरे चैनल SA TECH में। तो दोस्तों जैसा कि मैंने आपको बताया, Samsung Pass होता हो, Samsung Pass का एक फीचर होता है samsung के मोबाइल में, तो उसको Use कैसे करते हैं दोस्तों। Samsung Pass एक क्या बोल सकते हैं, एक पासवर्ड मैनेजर टाइप का होता है, जो कि samsung की तरफ से सिक्योरिटी के रूप में दिया जाता है, जो कि नॉक्स सिक्योरिटी के साथ कनेक्टेड रहता है। इसके लिए मैंने एक डेडिकेटेड वीडियो बना रखी थी, नॉक्स सिक्योरिटी होता क्या है। अगर आपने वो अभी तक नहीं देखी है तो उसका लिंक मैं आई बटन पर दे दूंगा, आप चाहें तो वहाँ से देख सकते हैं दोस्तों। तो ये samsung नॉक्स के साथ सिक्योरिटी में मिलकर Samsung Pass का ये पासवर्ड मैनेजर बना रखा है। वहाँ पर होता क्या है दोस्तों, अगर आप अपने मोबाइल पे बहुत सारी ऐप्स डाउनलोड करते हैं तो उसमें तरह तरह की आपको आईडी बनानी पड़ती है और सबके पासवर्ड होते हैं, like Facebook, Instagram, Gmail and zone zone से आप सॉफ्टवेयर ऐप्स Use करते जाएंगे सबको आपको अलग अलग आपको आईडी पासवर्ड Use करना पड़ता है और सबके अलग अलग आईडी पासवर्ड होते हैं। तो कभी कभार क्या होता है, हम पासवर्ड भूल जाते हैं और हमें बहुत दिक्कत होती है, पासवर्ड याद भी रहे तो बार बार डालना पड़ता है, तो बहुत कॉम्प्लिकेशन होती है। तो उसी के लिए उन्होंने एक ये बनाया गया था Samsung Pass। उसमें होगा क्या दोस्तों, अगर आप कोई भी ऐप या कोई सी वेबसाइट का अगर पासवर्ड आप Samsung password में सेव कर देते हैं तो आपको होगा क्या, सिंपली आप अपने फिंगरप्रिंट को इनेबल करेंगे वहाँ पर और आपका पासवर्ड वहाँ पर लॉगिन हो जाएगा। तो इसको क्विक ऑथेंटिकेशन के लिए काम किया जाता है, जो कि इसका मेन वर्क है। होता क्या है, जैसे लाइक आपने लॉगिन कर रहा है इंस्टाग्राम, आपने अकाउंट लॉगिन करा, तो बार बार पासवर्ड डालने से अच्छा आप बार बार अपना Samsung Pass में जाइए, उसको फिंगरप्रिंट से इनेबल कर लीजिए और बस आपको फिंगरप्रिंट लगाना होगा और पासवर्ड ऑटोमेटिकली वहाँ पर फिलअप हो जाएगा और ऐप आपकी एक्सेस हो जाएगी। तो अब यहाँ पर आप पासवर्ड ऐप्स के, वेबसाइट के, सब चीज़ के वहाँ स्टोर कर सकते हैं। तो उसका Use कैसे करते हैं लाइव डेमो करके बताता हूँ। तो चलते हैं दोस्तों आगे। तो दोस्तों उस ऑप्शन को देखने के लिए आपको जाना होगा मोबाइल की सेटिंग में। सेटिंग में जाने के बाद आप नीचे की तरफ आएंगे, यहाँ पर आपको जाना है बायोमेट्रिक सिक्योरिटी वाले ऑप्शन में आपको दिख रहा होगा। यहाँ जाने के बाद आप ऊपर की तरफ स्वाइप करेंगे, यहाँ पर आपको मिलेगा, ये देखिए Samsung Pass करके आपको दिख रहा होगा, use biometric authentication to verify your identity and easily securely. यहाँ पर जाएंगे तो आपको यहाँ पर ऐसा एटमॉस्फेयर मिलने वाला है। नीचे आप देखेंगे बाय नॉक्स, ये दिख रहा है आपको, नीचे दिख रहा होगा samsung नॉक्स की सिक्योरिटी के साथ है। आपको ये मेरी फिंगरप्रिंट के साथ लॉगिन हो जाएगा। अब जितने भी मैंने यहाँ पासवर्ड सेव करके रखे होंगे ऐप्स के, वेबसाइट के, सब मुझे यहाँ पर शो हो जाएंगे। आप देख रहे हैं इतने सारे मैंने पासवर्ड यहाँ पर सेव करके रखे हैं, इसलिए यहाँ पर दिख रहे हैं।
उसके बाद दोस्तों यहाँ ऑटोफिल फॉर्म भी है, अगर जो मैंने फॉर्म पे एड्रेस डाला हो तो यहाँ एड्रेस आ जाएगा, तो यहाँ एड्रेस भी सेव हो जाएगा। उसके बाद यहाँ थ्री डॉट्स में जाएंगे आप, यहाँ पर आपको मिलेगा सेटिंग का ऑप्शन। यहाँ चाहें तो आप फिंगरप्रिंट और फेस को भी इनेबल कर सकते हैं, जो कि फेस बाय डिफ़ॉल्ट ऑफ रहता है। आप चाहें तो उसको यहाँ से इनेबल कर सकते हैं। आप अगर बंद करना चाहें Samsung pass को, यहाँ पर लीव पे जाके भी ऑफ कर सकते हैं। और स्क्रीन पे अगर इसका Samsung password की ऐप आप ले जाना चाहें, जो कि मैंने कर रखा है, तो आपको वहाँ भी दिख जाएगा। उसके लिए आप बैक आएंगे, यहाँ ऊपर की तरफ स्वाइप करेंगे तो आपको यहाँ दिखेगा Samsung pass की, जो कि मैंने ऐप यहाँ पर देख रहे हैं, आपको दिख रहा होगा। यहाँ से भी अगर आप ओके करके लॉगिन करेंगे तो आपको सेम वहाँ पर एटमॉस्फेयर मिलने वाला है। जो सेम यहाँ पर दिख रहा है वो वहीं के वहीं आपको दिख जाएगा। तो उसका मेन फ़ायदा ये होता है कि आप इजीली लॉगिन कर सकते हैं। कैसे, तो मैं आपको बता देता हूँ। चलते हैं इंस्टाग्राम पे। तो मैंने वहाँ इंस्टाग्राम का पासवर्ड सेव कर रखा है आईडी। मैं यहाँ लॉगिन पे जाऊँगा। लॉगिन पे करने के बाद आप देखिएगा यहाँ पर जैसे ही मैं क्लिक करूँगा तो ये नीचे की तरफ आपसे पूछ रहा है Samsung password autofill Samsung pass. जैसे ही मैं क्लिक करूँगा और यहाँ पर मुझसे फिंगरप्रिंट मांग रहा है, जैसे मैं फिंगरप्रिंट डालूंगा तो मेरा पासवर्ड और यूज़र नेम ऑटोमेटिकली आ गया है, जो कि मैंने प्री इंस्टॉल पर डाल रखा था। तो उसको सेव कैसे करते हैं, सेव करने के लिए भी बता देता हूँ मैं आपको। यहाँ चलते हैं अपन ट्विटर पे। ट्विटर का अकाउंट को मैं कर लेता हूँ यहाँ से साइन आउट। साइन आउट करने के बाद आपको वापस लॉगिन करके बता देता हूँ कैसे इसको करते हैं। तो ये मैंने कर दिया यहाँ से लॉग आउट। लॉग आउट करने के बाद तो दोस्तों लॉग आउट करने के बाद मैंने अपना आईडी पासवर्ड डाल दिया है। आईडी पासवर्ड डालने के बाद मैं जैसे ही यहाँ पर लॉगिन करूँगा, आप देखिएगा मैं आपको बताऊंगा कैसे ये मांगता है सेव करने के लिए। ये नीचे की तरफ आप देख रहे हैं Samsung user save user name password to autofill with Samsung pass, आपको यहाँ दिख रहा होगा नीचे। मुझे बस सेव पे क्लिक करना है। ये मैंने यहाँ पर सेव पे क्लिक कर दिया। अब उसके बाद जब मैं लॉग आउट करता हूँ तो मैं आपको वो भी बता देता हूँ सेम वर्किंग कैसे करता है। तो अब यहाँ कितने भी ऐप्स का डेटा को, ऐप्स के आईडी पासवर्ड को यहाँ सेव कर सकते हैं और बाद में सिर्फ सिंगल क्लिक से उसको एक्सेस कर सकते हैं। तो अब मैंने यहाँ से दोबारा लॉग आउट कर दिया, लॉगिन पे जाऊँगा, यहाँ आप देखेंगे ऑटोफिल पे नीचे आप बाय डिफ़ॉल्ट आ चुका है Samsung pass. ये आपको थोड़ा सा अब देख रहा होगा Samsung pass auto autofill. जैसे ही मैं यहाँ क्लिक करूँगा, क्लिक करने के बाद सिंपली मेरे को अपना फिंगरप्रिंट यूज़र ऑथेंटिकेशन देना होगा और पूरा मेरा आईडी पासवर्ड आ गया और मैं लॉगिन करूँगा तो यहाँ ईजिली लॉगिन हो जाएगा। तो ये ऐसे वर्क करता है। तो दोस्तों मुझे ट्विटर पे भी आप फॉलो कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा, तो वहाँ से मुझे ट्विटर पे भी फॉलो कर सकते हैं। तो thank you. तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई दोस्तों प्लीज़ Like Share Comment जरूर करें, और अभी तक आपने मेरे चैनल को Subscribe नहीं किया है Subscribe करना ना भूलें, और मुझे इंस्टाग्राम और फेसबुक फॉलो करना भी ना भूलें, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन पर मिल जाएगा। तो thank you दोस्तों।